हेलो दोस्तों, कैसे हो? आज अपन फिर से neet scam पे थोड़ी सी चर्चा करेंगे और रियलिस्टिक बातें जानने की कोशिश करेंगे, जिसमें रियल में जो neet में धांधली हुई है तो बार-बार एग्ज़ाम में बस बच्चों के साथ में यही चल रहा है, पूरे इंडिया में यही चल रहा है कि किसी भी एग्ज़ाम को आप उठा के देख लीजिएगा, किसी भी लेवल के एग्ज़ाम को, उसमें धांधली होती है। धांधली कई बार बाहर निकल के आ जाती है, कई बार बाहर निकल के नहीं आती है। जैसे neet में लगातार बहुत सालों से ये धांधली चलती आ रही है, सीटों का गलत तरीके से यूज किया जा रहा है, मेडिकल कॉलेजेस में गलत तरीके से सीटें भरी जा रही है। इन सारी चीज़ों को लेके अपन बहुत दिनों से ट्रोल होते आ रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं अपन को इन सारी बातों का पता नहीं चलता है। और अगर पता नहीं चलता है तो अपन इस पे बात भी नहीं करते। लेकिन इस बार क्या हुआ, इस बार जिस जिन लोगों ने स्कैम को प्लान किया था उनका प्लान थोड़ा फेल हो गया है। फेल होने के पीछे रीज़न ये कि उन्होंने ज़्यादा दिमाग लगाया नहीं, या फिर बहुत ज़्यादा दिमाग लगा दिया। बहुत ज़्यादा दिमाग या फिर ज़्यादा दिमाग लगाने के केस में हुआ ये कि वो पकड़े गए, पकड़े इस लेवल पे गए हैं और इस लेवल पे उन्होंने स्कैम किया है कि बहुत सारे बच्चों के साथ में वो इंसाफ नहीं कर रहे हैं। और इंसाफ नहीं करेंगे तो सारे बच्चों ने प्रोटेस्ट किया है, सारे बच्चों के पेरेंट्स परेशान हैं। अब वो बोल रहे हैं कि हम किस किस तरीके से, तो मैं आपको थोड़े से कॉमन इश्यूज़ के बारे में बता देता हूँ कि बहुत सारे बच्चों के कॉमन इश्यू ये है कि बहुत सारी बातें ये की जाए, ग्रेस मार्किंग की बात, बात की जा रही है, ग्रेस मार्किंग की बात की जाए, बार बार ग्रेस मार्किंग को बीच में मत लेके आओ, बहुत बड़ा मुद्दा है। ग्रेस मार्किंग एक बहुत छोटा मुद्दा है, इस पूरे स्कीम में ग्रेस मार्किंग बहुत छोटा मुद्दा है। अगर आप ग्रेस मार्किंग पे फोकस करेंगे तो आपकी बाकी बातें दबा दी जाएगी, ग्रेस मार्किंग को ये नॉर्मलाइज करके आपका रिजल्ट रिलीज कर दिया जाएगा और कोई जांच नहीं करेंगे। और ये फिर आने वाले सालों में उसी तरीके से प्रोसेस करेंगे जिस तरीके से करते आ रहे हैं। तो इन सब के लिए अब हम सबको इसी लड़ाई में कंटिन्यू रखना है लड़ाई को, कि हमें एग्ज़ाम चाहे दोबारा से ना हो, neet एग्ज़ाम दोबारा से कराने के फेवर में हम नहीं हैं, लेकिन अगर हमारे साथ में गलत हुआ है, हमारे बच्चों के साथ में गलत हुआ है, टीचर्स के साथ में, समाज के साथ में, सोसाइटी के साथ में और मेडिकल एजुकेशन सिस्टम के साथ में और फ्यूचर डॉक्टर्स के साथ में अगर गलत हुआ है तो हमें एक प्रॉपर स्टैंड लेना पड़ेगा। और स्टैंड ये है कि neet एग्ज़ाम में जो धांधली हुई है, जो चीटिंग हुई है, जिस लेवल पे इस गेम को प्लेन किया गया है, इन सारी चीज़ों की जांच होनी चाहिए। तो एनटीए जो बॉडी, जो टेस्टिंग एजेंसी है, उसकी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो एक ऐसी ए, मतलब कमेटी बनाए जिसको जो पूरी तरीके से इंडिपेंडेंट हो और वो पूरी तरीके से किसी भी जांच एजेंसी की वो हेल्प ले तो उससे पूरा फ्रीडम हो और वो पूरी तरीके से जीरो लेवल तक जाके वो जांच करें, हर एक फुटेज को वो चेक करें और सच में वो सही फैसला देने की कोशिश करें। जिससे क्या होगा, जिससे पूरे भारतवर्ष के लोगों को एक इंसाफ मिलेगा और उनको एक कॉन्फिडेंस मिलेगा। वो अपने बच्चों को मोटिवेट करेंगे और वो अपने बच्चों को पढ़ने के लिए प्रेरित करेंगे। क्योंकि अगर एजुकेशन सिस्टम हमारा इस तरीके से हिल गया है तो हमारे बच्चे कहीं ना कहीं थोड़ा सा वीक फील करेंगे और वीक फील करेंगे तो फिर वो कहीं ना कहीं हमारे सिस्टम पे सवाल खड़ा करेंगे और उसका हमारे सिस्टम से विश्वास खत्म हो जाएगा। और वो फिर आने वाले टाइम में फिर उनके मतलब एक छोटा बच्चा जो होता है वो छोटे बच्चे के मन में ऐसी भावना ही चली जाती है कि हमारे साथ में जब सराउंडिंग ही ठीक नहीं कर रहा है, हमारे ऊपर बैठे हुए लोग ही हमारे साथ में ठीक नहीं कर रहे हैं, तो फिर हम इनके लिए ऐसा क्यों सोचे। ये छोटे बच्चे की भावना होती है। हालांकि धीरे धीरे जब एक इंसान समझदार होता है तो बहुत सारी चीज़ें वो समझने लग जाता है, लेकिन इस लेवल पे एक सत्रह अठारह साल का बच्चा किस तरीके से इन चीज़ों को टॉलरेट करेगा, किस तरीके से वो इन चीज़ों को फेस करेगा। अब एनटीए वालों ने ये तो बोल दिया है कि जिसको ग्रेस मार्किंग नहीं मिला या फिर जिसके साथ में ये ठीक से ट्रीट हमारे द्वारा नहीं किया गया तो उनको हाई कोर्ट में या फिर कोर्ट में पीआईएल या फिर कुछ ना कुछ रिक्वेस्ट डालनी चाहिए थी। यार मेरे को ये बताओ, एक सत्रह साल का बच्चा जिसने ट्वेल्थ पास की है, जिसने पूरी साल NEET की तैयारी में झोंक दिया है, जिसको यही ये भी पता नहीं है कि मेरे घर में शादी थी, मेरे घर में कुछ और फंक्शन था, उन सारी चीज़ों को वो नेगलेक्ट करके, सारी चीज़ों को वो मिनिमाइज करके और वो इस लेवल पे पहुंचा था कि उसने 640 नंबर, 650 नंबर वो लेके आया है। और आज उसको पता लगा है कि रिजल्ट आने के बाद में कि उसको मेडिकल कॉलेज का गेट पे जाने का मौका नहीं मिलेगा। तो उसके साथ में जो अन्याय हुआ है, उस अन्याय के लिए हम सबको लड़ना पड़ेगा। और उन सब, उन सब सारी चीज़ों से लड़ने के लिए अब मैं तुम्हें एक सिंपल सी बात ये बता दूं कि ये NEET वाले बच्चे हैं, क्योंकि ये सत्रह अठारह साल के बच्चे हैं और ये पूरी तरीके से कानून के जानकार नहीं है, ये प्रोटेस्ट करना नहीं जानते, इन्होंने बहुत सारी चीज़ें नहीं देखी है, क्योंकि इन्होंने बेचारों ने सिर्फ और सिर्फ किसी अच्छे से ठीक ठाक टीचर को सुना है, एनसीईआरटी को पढ़ा है और क्वेश्चन लगाए हैं, और उस बेस पे ये एक मेडिकल मतलब प्रोफेशन में धीरे धीरे प्रोसेस में आएंगे और फिर ये डॉक्टर बन जाएंगे। तो ये बहुत सारी चीज़ें नहीं जानते हैं। अगर यही बात यूपीएससी स्टूडेंट्स के साथ में हो जाती, यूपीएससी एस्पिरेंट्स के साथ में हो जाती, या फिर मैं बोलता हूँ ठीक ठाक क्वालिटी का एग्ज़ाम जो रेलवे एग्ज़ाम है उन बच्चों के साथ में अगर ऐसा कुछ हो जाता, तो वो बच्चे इतने मेच्योर होते हैं, इतने मेच्योर होते हैं कि वो तुम्हारी खटिया खड़ी कर देते। और मेरे को ये बताओ, अगर NEET में सच में ये धांधली हुई है या फिर क्लियरली चीटिंग हुई है, और जब आप चेक करेंगे तो आपको, अगर आप ईमानदारी से चेक करेंगे तो सच में मेरा ये मानना है पर्सनली, या फिर बहुत बहुत सारे टीचर्स या पेरेंट्स का ये मानना है कि वो इस लेवल पे जाएंगे और वो चेक करेंगे। चेक करने के बाद में वो वो ये ये देखेंगे कि हाँ सारी चीज़ें जो है वो कहीं ना कहीं बहुत गलत हुई है। तो एक NEET का एग्ज़ाम जिसमें इतनी बड़ी चीटिंग हो गई है और पच्चीस तीस हज़ार बच्चों को जो मेडिकल कॉलेज मिलनी थी वो नहीं मिल रही है, या फिर पच्चीस लाख लोगों के साथ में इंसाफ नहीं हुआ है, तो उस केस में हमको इस लेवल पे पहुंचना है कि एग्ज़ाम जो है वो दोबारा से कंडक्ट की जाए। और दूसरी बात यह है कि अगर एसआई का एग्ज़ाम, अगर टीचर का एग्ज़ाम दोबारा से कंडक्ट कराया जा सकता है, तो फिर हमें ये NEET का एग्ज़ाम दोबारा से क्यों नहीं कराया जा सकता। अगर मैं आपसे बोलना चाहूँ कि जो एयर रैंक जो जो है एयर रैंक जो है जो सेवन सिक्सटी सेवन बच्चों के एयर रैंक फर्स्ट आई है, तो मैं बोलता हूँ कि अगर ये बवाल ऐसे बना रहा जैसे ये माहौल बना रखा है, ऐसे ये माहौल अगर बना रहा तो आने वाले टाइम में मुझे लगता है कि दस हज़ार पंद्रह हज़ार बच्चों की फर्स्ट रैंक आएगी, क्योंकि ये तो फिर रुकने वाला तो है नहीं। अगर इनको यहीं पे नहीं रोका गया तो फिर ये यहाँ पे रुकेंगे नहीं, वो ये तो यहाँ से बहुत आगे तक चले जाएंगे। और अगर मैं बोलता हूँ कि अगर बवाल होगा, सही तरीके से बवाल होगा, और अगर बच्चों को इंसाफ नहीं मिलेगा तो इनके पेरेंट्स तो समझदार हैं और वो पेरेंट्स सड़क पे आएंगे और वो अच्छे से प्रोटेस्ट करेंगे और तुम्हें लास्ट में झुकना पड़ेगा। इसलिए मेरा ये मानना है, एनटीए वालों तुमसे रिक्वेस्ट है कि इसकी प्रॉपर जांच हो। NEET का एग्ज़ाम हम दोबारा दोबारा से कराने में बिल्कुल फेवर में नहीं, इसकी प्रॉपर जांच हो ताकि हमें पता तो लगे कि कितनी ट्रांसपेरेंसी से आपने एग्ज़ाम कराई हो और हमारे साथ में कितना आपने इंसाफ किया है या फिर कितनी हमारे साथ में बेवकूफ़ी आपने की है। तो NEET का एग्ज़ाम दोबारा से कराने में कोई भी एस्पिरेंट, शायद जो रियल एस्पिरेंट होगा वो नहीं होगा, लेकिन अगर उसमें गड़बड़ हुई है तो फिर तो नी रीट का जो NEET का जो एग्ज़ाम है वो दोबारा से कराना ही पड़ेगा और इसमें हमें इंसाफ चाहिए। अब जो NEET एस्पिरेंट है जिन्होंने एग्ज़ाम दे दी है, जिनके मतलब कट ऑफ मार्क्स के आसपास उनके मार्क्स आए हैं, तो उनके साथ में क्या हो रहा है, दो चीज़ें हो रही है। जितने भी मीडिया हाउसेज है, जितने भी न्यूज़ चैनल्स है, वो वो उनके साथ में जो उनका रियल मुद्दा है उसको नहीं उठा रहे हैं, वो व्यूज़ के लिए छोटे छोटे पाँच मिनट के चार मिनट के वीडियो रिलीज कर रहे हैं, जिससे क्या होता है उनका व्यूअरशिप बढ़ रहा है, वो थोड़ी सी फेम गेन करने की कोशिश कर रहे हैं, अपना मीडिया हाउस ये कर रहा है। वो बच्चों की रियल, मैंने किसी भी सोशल मीडिया को, मैंने किसी भी न्यूज़ चैनल को अभी तक बहुत बड़े स्केल पे इस मुहिम को चलाते हुए नहीं देखा है। अगर न्यूज़ चैनल ये चाहे रियल में तो वो इस मुद्दे को इतना बड़ा बना सकते हैं और इस मतलब सरकार की आंखें खोल सकते हैं जो और कोई नहीं कर सकता। लेकिन मीडिया चैनल ऐसे नहीं करेंगे, क्योंकि हमारा मीडिया, सच बोले बात तो ए, मुझे बोलने में बहुत शर्म आ रही है, लेकिन सच में ये बात है कि हमारा मीडिया बिका हुआ है। जो सरकार चाहेगी वो बोलेगा, जो बड़े बड़े लोग चाहेंगे वो बोलेगा, जो पैसे देके जो इनसे बुलाना चाहेगा वो बोलेगा। तो ऐसा अगर हो रहा है तुम्हारे साथ में इमोशनल ब्लैकमेल हो रहा है जो मीडिया चैनल्स कर रहे हैं, या फिर बहुत सारे यूट्यूब पर भी ऐसा कर रहे हैं। लेकिन मेरा ये मानना है कि जो भी टीचर्स आपके लिए मेहनत करते हैं या फिर एक वीडियो भी रिकॉर्ड करके आपके लिए डालते हैं या फिर एक क्लास भी लेके अगर आपको वो एक नंबर का मैटर भी तैयार करवाते हैं तो वो गलत नहीं बोल रहा, वो आपके फेवर में ही बोल रहा है, उसका सपोर्ट कीजिएगा, पीआईएल फाइल कीजिएगा, अपने घर वालों के साथ में मिलके कहीं ना कहीं अपने नज़दीकी कोर्ट में जाके आप पीआईएल फाइल कीजिएगा प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन के साथ में, आपके साथ में जो भी हुआ है वो सारी चीज़ें उसमें मेंशन कीजिएगा और इस लड़ाई में शरीक बनिएगा सबके। और इस लड़ाई को हमें थोड़ा बड़ा बनाना पड़ेगा और बड़ा बनाएंगे तब जाके हमारा मुद्दा सोल्व होगा। और अगर हमारा मुद्दा सोल्व करना है तो सच में इसको हमें बड़े स्केल पे लेके जाना पड़ेगा।
इन सब के लिए हमें बहुत अच्छे से ढंग से लड़ना पड़ेगा। और इसके साथ में मेरा ये मानना है कि अगर NEET का एग्ज़ाम दोबारा से होता है या फिर नहीं होता है तो जितने भी NEET एस्पिरेंट्स हैं वो जितना भी टाइम मिलता है उस टाइम पीरियड में अपने आप को ए, मतलब कोसे नहीं लेकिन दोबारा से तैयारी शुरू करें, क्योंकि जो भी तैयारी आप कर रहे हैं, जो भी चीज़ें आप पढ़ रहे हैं, वो ज़िंदगी में आपको कहीं ना कहीं ज़रूर काम में आएगी। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है कि अगर आप पढ़ाई नहीं कर रहे हैं तो, तो फिर आपके साथ में सब कुछ सही हो जाएगा, नहीं नहीं, आपके साथ में गलत भी हो सकता है। तो, तो आप दोबारा से तैयारी चालू रखें, अपने टॉपिक्स को क्लियर करते रहें, रिवाइज करें। हो सकता है मान लेता हूँ कि 20 दिन बाद में, 15 दिन बाद में सुप्रीम कोर्ट ये बोल दे कि रीट NEET का एग्ज़ाम जो है वो दोबारा से कंडक्ट कराया जाएगा, तो फिर आपके पास में ज़्यादा ऑप्शन बचेंगे नहीं, फिर आपको दोबारा से एग्ज़ाम देना ही पड़ेगा और उस टाइम फिर आपको लगेगा कि सच में मैंने बहुत ज़्यादा टाइम ख़राब कर दिया है। इसलिए सारे बच्चे, जितने भी बच्चे हैं वो सारे बच्चे अपनी पढ़ाई भी कंटिन्यू रखें। और मेरा ये मानना है कि कोई भी, कोई भी पर्सन, कोई भी बच्चा जो NEET की एग्ज़ाम की तैयारी करता है वो इमोशनल होके गलत डिसीजन ज़िंदगी में नहीं लेगा, क्योंकि एक गलत डिसीजन से हो सकता है कि तुम्हें ये लग जाए कि हाँ जो मैंने किया वो सही है, लेकिन आपकी फैमिली, आपकी सोसाइटी बहुत परेशान होगी, बहुत हैरान होगी और आपको एक कमज़ोर इंसान माना जाएगा। तो आप ज़िंदगी में गलत फैसले मत लीजिएगा। अगर NEET में इतना बड़ा स्कीम हुआ तो लड़ाई लड़ने दीजिएगा, NEET एक एग्ज़ाम दोबारा से मत होने दीजिएगा। लेकिन अगले साल तक तो हम इससे लड़ाई करके और इससे प्रॉपर चेकिंग करवा ही लेंगे, लेकिन नेक्स्ट एग्ज़ाम जब भी NEET का होगा तो वो प्रॉपर तरीके से होगा। ये मेरा सिस्टम पे बिलीव है। तो ऐसा होगा तो आप फिर तैयारी कीजिएगा, फिर से 5-7 महीने की बात है, और अगर आप में इतना कैलिबर है और आप इतने स्ट्रोंग हैं तो आप 5-6 महीने और लड़िएगा। तो लड़ने से आपका क्या होगा, आपकी पढ़ाई तैयार हो जाएगी, आपका टॉपिक तैयार हो जाएगा। Okay, thank you.